तो फाइनली दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर हम जानने वाले हैं दोस्तों एंड सीखने वाले हैं एंड समझने वाले हैं दोस्तों ये कि एक के बी, दो के बी, पाँच के बी, दस के बी, पंद्रह के बी, ढाई सौ ग्राम, सौ ग्राम, तीन सौ ग्राम, मतलब कि दोस्तों हम ये जो स्टेबलाइजर अपने जो बनाते हैं इसमें जो हम कनेक्शन करते हैं तो हम कंफ्यूज बहुत ज़्यादा रहते हैं कि किस वायर से हम इसमें कनेक्शन करें, कि कौन सा इसमें वायर यूज करें कि जिससे स्टेबलाइजर हमारा परफेक्ट। मतलब कि दोस्तों सीधा सीधा ये समझिए कि हम अपने स्टेबलाइजर में जो कनेक्शन करते हैं तो हम कंफ्यूज बहुत ज़्यादा रहते हैं और हमें नहीं पता रहता है कि हम किस स्टेबलाइजर में कौन सा वायर यूज करें। तो दोस्तों आज की इस वीडियो के अंदर यही सब क्लियर एंड कवर करने वाले हैं, बस वीडियो को ही कंप्लीट वॉच करना। तो दोस्तों फिर वीडियो को कर लेते हैं स्टार्ट। तो फिर मैं हूँ आपका अपना भाई तौसीफ और मैं ऐसे ही इलेक्ट्रॉनिक्स एंड इलेक्ट्रिकल से रिलेटेड वीडियोस लाता रहता हूँ। तो फाइनली दोस्तों फिर वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
It's all about.
तो यहाँ पर सबसे पहले देखिए कि ये जो वायर हैं दोस्तों, ये पांच कलर में ये वायर आते हैं, मतलब कि ये पांच कलर का वायर होता है दोस्तों, मतलब कि इसमें सारे के सारे आपको पांच कलर मिल जाएंगे। अब दोस्तों ये जो पांच कलर का ये जो वायर है दोस्तों, मतलब कि इसमें कहाँ पर कैसे यूज करना है। तो दोस्तों ये जो वायर है जो पांच कलर वाले, इसका अगर हम ओरिजिनल में अगर नाम को देखें तो इसको हम बोलते हैं चौदह छत्तीस के नाम से इस वायर को जाना जाता है दोस्तों। ठीक है दोस्तों, तो मतलब कि ये चौदह छत्तीस की ये जो पाँच कलर की ये जो वायर है दोस्तों, इसको हम लगाएंगे अपने किस में, ढाई सौ ग्राम, तीन सौ ग्राम और पाँच सौ वाट तक, मतलब कि पाँच सौ वाट तक के स्टेबलाइजर के अंदर हम इस वायर से कनेक्शन को कर सकते हैं, जो कि ये फाइव कलर में आता है दोस्तों। चलिए अब नेक्स्ट जान लेते हैं दोस्तों। अब यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं कि ये दो वायर हैं, एक ब्लैक एंड एक रेड। अब इनका जो है आपको ब्लैक एंड रेड का कॉम्बो ही मिलेगा। इसको अगर हम जाने कि ये किस नाम से ये जाना जाता है तो दोस्तों ये आठ और छत्तीस के नाम से ये जाना जाता है। ब्लैक एंड रेड कलर में आपको दो वायर का जोड़ा इसमें मिलेगा दोस्तों। इस वायर को दोस्तों हम कहां पर यूज कर सकते हैं दोस्तों, हम अगर चाहें तो इसको पाँच सौ वाट में भी यूज कर सकते हैं और चाहें तो साढ़े सात सौ वाट तक के स्टेबलाइजर में इसको यूज कर सकते हैं दोस्तों। मतलब कि साढ़े सात सौ वाट के स्टेबलाइजर में इसका कनेक्शन इस, इस वायर से हम कर सकते हैं और पाँच सौ वाट के स्टेबलाइजर के वायर कनेक्शन कर सकते हैं बहुत इजी तरीके से दोस्तों। चलिए अब हम नेक्स्ट की तरफ चलते हैं दोस्तों कि अगला अब हमें कौन सा क्या यूज करना है। तो यहाँ पर जैसे कि आप देख रहे हैं दोस्तों, ये येलो कलर का ये वायर है। इसमें दोस्तों आपको येलो भी मिल जाएगा, ब्लैक भी मिल जाएगा, रेड भी मिल जाएगा, ब्लू भी मिल जाएगा, ग्रीन भी मिल जाएगा। मतलब कि दोस्तों आप कलर पर निर्भर नहीं होंगे बिल्कुल भी, आपको जो भी कलर मिल जाए कर देना है। मतलब कि दोस्तों ये जो वायर है ये है ज़ीरो पॉइंट पिछहत्तर एम एम, मतलब कि ज़ीरो पॉइंट सेवन फाइव का ये नाम से ये जाना जाता है दोस्तों wire. इस wire को दोस्तों, इस wire को अगर यूज़ करना है तो आप कलर पर बिल्कुल भी निर्भर नहीं रहेंगे कि हमको यही कलर मिलेगा तब हम इससे कनेक्शन कर पाएँगे, ऐसा कुछ भी नहीं है दोस्तों। आपको जो भी कलर मिल जाए, बस क्या है ज़ीरो पॉइंट पचहत्तर एम एम का ही wire होना चाहिए दोस्तों। तो दोस्तों इस wire से जो हम कनेक्शन करेंगे वो हम अपने एक के बी के स्टेबलाइजर में इससे कनेक्शन कर सकते हैं। एक के बी और एक किलो वाट तक के स्टेबलाइजर के अंदर इससे कनेक्शन बिल्कुल ईजी तरीके से कर सकते हैं। अब दोस्तों चलिए नेक्स्ट की तरफ चलते हैं, नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट में देखते हैं कि कौन सा wire हमको क्या किस में यूज करना है। अब यहाँ पर ये जो wire आप देख रहे हैं, ये जो wire है दोस्तों, ये वन एम एम के नाम से ये जाना जाता है। इसमें भी दोस्तों आपको डिफरेंट डिफरेंट के कलर मिल जाएंगे, पर कलर पर आपको निर्भर बिल्कुल भी नहीं होना है कि हमको यही कलर मिले तब हम ये कनेक्शन कर पाएँ, ऐसा दोस्तों बिल्कुल भी कुछ भी नहीं है। तो यहाँ पर ये जो वन एम एम का wire है दोस्तों, इस wire से जो कनेक्शन करेंगे वो आप दो किलो वाट एंड दो के बी के स्टेबलाइजर में बिल्कुल इजी तरीके से इसका कनेक्शन कर सकते हैं। मतलब कि डेढ़ किलो वाट और दो के बी ए और दो kilo watt one M M square M M के wire से हम कनेक्शन बिल्कुल इजी तरीके से कर सकते हैं। चलिए अब नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं ये रेड कलर का wire, तो इसमें भी आपको डिफरेंट डिफरेंट तरीके से कलर मिल जाएंगे, तो आपको कलर पर बिल्कुल भी निर्भर नहीं होना है। तो यहाँ पर ये जो wire है दोस्तों, ये है हमारा 1.5 mm, मतलब कि डेढ़ स्क्वायर एम एम का ये wire है। अब दोस्तों इस डेढ़ स्क्वायर एम एम के wire से हम किस स्टेबलाइजर में कनेक्शन को करेंगे वो यहाँ पर क्लियर एंड दो किलो वाट एंड और ढाई किलो वाट, मतलब कि दो किलो वाट और ढाई किलो वाट के स्टेबलाइजर में तक हम इस wire से कनेक्शन को कर सकते हैं बिल्कुल इजी तरीके से।
कर देता हूँ।
बस इसमें आपको कलर मिलेंगे तो कलर पर आपको डिफरेंट बिल्कुल भी, मतलब कि बिल्कुल भी आपको ये नहीं सोचना है कि हमको यही कलर मिले तब हम ये कनेक्शन को करें। कलर जो सा भी हो, बस क्या है 1.5 mm का ही wire होना चाहिए दोस्तों। चलिए अब हम नेक्स्ट की तरफ चलते हैं कि अब हमें क्या क्या करना है।
तो अब
अब यहाँ पर आप देख रहे हैं ये वाला wire, ये wire है दोस्तों ब्लैक, और इस पे भी आपको कलर पर नहीं जाना है दोस्तों। इसमें भी डिफरेंट डिफरेंट के कलर आपको मिल जाएंगे दोस्तों। इस wire को अगर जाना जाता है तो ये wire है दोस्तों 2.5 mm स्क्वायर एम का, मतलब कि 2.5 mm का ये wire है। और इस wire से दोस्तों हम किस स्टेबलाइजर के अंदर कनेक्शन करेंगे वो यहाँ पर हम क्लियर कर लेते हैं। तो दोस्तों इस wire से जो हम कनेक्शन करेंगे वो हम 2.5 किलोवाट मतलब कि 2.5 किलोवाट से लगाकर एंड 3 केवीए एंड और 3 किलोवाट, मतलब कि 2.5 mm के wire से हम ढाई किलो वाट एंड तीन के बी एंड तीन किलो वाट में कनेक्शन बिल्कुल इसी तरीके से कर सकते हैं दोस्तों। चलिए अब हम नेक्स्ट की तरफ चलते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे वायर्स के अभी यहाँ पर पड़े हुए हैं और यहाँ पर अभी हम और भी क्लियर करते हैं आगे और भी wire के बारे में। तो दोस्तों जैसे कि अभी यहाँ पर जो है फोर एम एम का wire अगर आपको यूज करना है, फोर एम एम का wire, तो फोर एम एम के wire से दोस्तों आपको किस स्टेबलाइजर के अंदर कनेक्शन को करना है वो यहाँ पर मैं क्लियर कर देता हूँ। तो दोस्तों जैसे कि आपको फोर एम एम के wire से कनेक्शन आप कर सकते हैं दोस्तों पाँच के बी एंड चार के बी ए, चार के बी एंड पाँच के बी ए, मतलब पाँच किलो वाट एंड चार किलो वाट के स्टेबलाइजर में बहुत इजी तरीके से हम एंड फोर एम एम के wire से हम बिल्कुल आसानी से कनेक्शन को कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों पाँच एंड चार के भी अभी कंप्लीट हुआ है। अब यहाँ पर और थोड़ा सा जान लेते हैं।
तो जैसे।
जैसे कि बात करें हम अपनी छः एम एम के wire की, मतलब कि सिक्स एम एम wire की दोस्तों, तो वो हमको कहाँ पर यूज करना है एंड उसका कनेक्शन भी हमको कैसे कहाँ पर करना है। तो दोस्तों उस wire से आप छः एम एम के wire से आपको इसमें भी डिफरेंट डिफरेंट टाइप के कलर मिल जाएंगे। आपको कलर पर निर्भर बिल्कुल भी नहीं होना है, आपको जो कलर पसंद हो उस कलर से आप wire कनेक्शन कर सकते हैं। तो दोस्तों छः एम एम का wire होना चाहिए, तो छः एम एम के wire से हम कनेक्शन को करेंगे अपने एंड पाँच के बी से ऊपर के स्टेबलाइजर के अंदर, जैसे कि छः के बी ए एंड सात के बी ए एंड आठ के बी ए के स्टेबलाइजर एंड नौ के बी ए एंड दस के बी ए के स्टेबलाइजर में बिल्कुल इजी तरीके से कनेक्शन को हम कर सकते हैं। दोस्तों जैसे कि अभी बात की मैंने यहाँ पर 0.5 के वी ए एंड लगाकर 10 के वी ए तक की, और अगर हम जीरो में जाएं तो दोस्तों जैसे कि अभी हमने बात की थी 250 ग्राम की स्टेबलाइजर एंड 350 ग्राम स्टेबलाइजर, तो यहाँ पर दोस्तों सारा ही क्लियर हो चुका है कि अभी आपको यहाँ पर इन wire के बारे में क्लियर हुआ होगा। दोस्तों यहाँ पर एक चीज़ मैं और भी क्लियर कर दूं कि दोस्तों अभी मैंने एक ही वीडियो अभी अपलोड किया है दूसरे वाले चैनल पे, जिसपे दोस्तों मैंने ऐसा वीडियो डाला है जो आप बहुत दिनों से इंतजार कर रहे थे, बहुत दिनों से तलाश भी कर रहे थे और बहुत आप लोगों ने कमेंट भी किए थे। तो दोस्तों आज मैंने वो वीडियो बनाया है और उस वीडियो को मैंने अपलोड किया है अपने दूसरे वाले चैनल पर, जिसका नाम है दोस्तों pop x pro. और, और उस वीडियो के अंदर बताया गया है कि हमको नहीं पता है भैया, हमने कभी transformer बनाया ही नहीं है और हमको कैसे पता चलेगा कि इस core में एंड इस bobbin के अंदर इतने केवीए का स्टेबलाइजर ये बनेगा या इतने केवीए का ये transformer बनेगा। दोस्तों इस चीज़ के ऊपर मैंने बिल्कुल जीरो से क्लियर किया है। और दोस्तों कैलकुलेशन तो इस तरीके से है कि दोस्तों उस वीडियो को आप देखेंगे तो आपको एक एक चीज़ बिल्कुल बारीकी तरीके से एंड क्लियर हो जाएगा। दोस्तों यहाँ पर मैंने अभी एक एक चीज़ क्लियर की भी है और आपका भी क्लियर हुआ होगा दोस्तों। तो दोस्तों वीडियो कंप्लीट हो गई है और जानकारी भी एंड कंप्लीट हो चुकी है। और दोस्तों अगर जरा सा भी वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना। चैनल से मेरे नए हैं या पुराने दोस्तों, चैनल को अगर अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें। तो फिर दोस्तों फिर मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपने अपनों का ख्याल रखिएगा दोस्तों।